हेलो दोस्तों, आज हम करेंगे प्रैक्टिस सेट। अगर आप किसी भी एग्जाम को क्लियर करना चाहते हो और अपना सिलेक्शन पाना चाहते हो तो मॉक टेस्ट या प्रैक्टिस सेट देना बहुत ज़रूरी की, क्योंकि सेट देने से हमें पता चल जाता है कि हमारी तैयारी कैसी और पेपर कैसा आता है, उसके हिसाब से हम अपनी अच्छी तैयारी करके सिलेक्शन पा सकते हैं। तो चलते क्वेश्चन नंबर वन पर। हरियाणा निर्वाचन आयोग की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो हरियाणा में निर्वाचन आयोग का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, दीपा मलिक को हरियाणा निर्वाचन आयोग का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया और दीपा मलिक सोनीपत से बिलोंग करती है। और बात करें मनु भाकर की, तो मनु भाकर गोरिया झज्जर से बिलोंग करती है, इसे खसरा व रूबेले का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। और ये जो गोरी सेरोन है, इसे इसे किसका बनाया गया है? तो इसे वर्तमान में हाल ही में करंट अफेयर का क्वेश्चन है, ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। गोरी सेरोन को इंटरनेशनल वुमेन क्लब का ग्लोबल एम्बेसडर बनाया गया है। ये क्वेश्चन भी आपको नोट कर लेना, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो पर। भीम पुरस्कार के अंतर्गत कितनी राशि दी जाती है? तो भीम पुरस्कार के अंतर्गत कितनी राशि दी जाती है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो पाँच लाख रुपए दी जाती है और हरियाणा का सबसे सर्वश्रेष्ठ खेल पुरस्कार माना जाता है भीम पुरस्कार को। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन है, हरियाणा कृषि विभाग का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो हरियाणा कृषि विभाग का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, किसान कल्याण विभाग रख दिया गया है हरियाणा कृषि विभाग का। और कृषि मंत्री कौन है वर्तमान में हरियाणा के? तो जेपी दलाल। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार पर। हरियाणा किसान कल्याण विभाग के या आयोग के चेयरमैन कौन है? तो इसके चेयरमैन कौन है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, रमेश यादव हरियाणा किसान कल्याण आयोग के चेयरमैन है। अगर कुछ अपडेट हुआ तो आपको आप कमेंट जरूर कर देना। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पर। हरियाणा के नव नवनियुक्त यानी कि डीजीपी कौन है? तो हरियाणा के डीजीपी कौन है वर्तमान में? तो मनोज यादव हरियाणा के डीजीपी है। चलते हैं नेक्स्ट। दोस्तों जो भी क्वेश्चन लिए इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन है जो HSSC के पिछले एग्जाम में आ चुके हैं और बार बार आगे रिपीट होते हैं, और HSSC के नए एग्जाम शेड्यूल के आधार पर ये प्रैक्टिस सेट आपके लिए तैयार किया है। क्वेश्चन नंबर छः है, निम्न में से किसे हरियाणा लोक थिएटर का जनक कहा जाता है? तो उनमें से किसे लोक थिएटर का जनक कहा जाता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो अली बख्श को। दोस्तों इस क्वेश्चन में कुछ मिस्टेक्स या कुछ मिसलेनियस हो गई, क्योंकि कई जगह मैंने इंटरनेट पर भी सर्च की, कहीं पर लक्ष्मीचंद दिखा रहा है, लेकिन ज़्यादातर अली बख्श ही दिखा रहा है। आप भी कंफर्म कर लेना, मेरे ख्याल से तो अली बख्श इसका राइट आंसर होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात है, सितारा स्मारक खालिस्तान की समाधि है। तो सितारा स्मारक किसकी समाधि से बिलोंग करती है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि ताराचंद महाराज की समाधि है सितारा स्मारक। और ये कहाँ पर है? ये तो, तो ये भिवानी में स्थित है सितारा स्मारक की समाधि। दोस्तों बीच में आपके लिए भी क्वेश्चन है, देखते हैं आपकी तैयारी किस लेवल पर पहुंच चुकी है। निम्न में से कौन सर्वाधिक बार हरियाणा विधानसभा का स्पीकर चुना गया है? तो इनमें से सर्वाधिक बार हरियाणा का विधानसभा का स्पीकर कौन चुना जा चुका है?
तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, हरमिंदर सिंह चड्ढा सर्वाधिक बार हरियाणा विधानसभा से अध्यक्ष या स्पीकर चुने जा चुके हैं। इन ऑप्शनों में से आपको याद रखना है। तो कब कब शुरू में चुने गए थे? उन्नीस सौ सतासी में, फिर 2006 में और फिर दो हज़ार सात नौ में, यानी कि तीन बार चुने जा चुके हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पर। ग्यारहवें विधानसभा चुनाव कब हुए थे? तो ग्यारहवें विधानसभा चुनाव कब हुए थे? दोस्तों ये ऑप्शन गलत है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पर एक कर लेना, दो हज़ार ग्यारह, सॉरी तो यहाँ पर पाँच आ गया एक जगह, दो हज़ार पाँच में हुए थे हरियाणा के ग्यारहवें विधानसभा के चुनाव, क्योंकि जो उन्नीस में है ये चौदहवीं के थे, जो दो हज़ार चौदह में हुए थे वह तेरहवीं विधानसभा थी, और दो हज़ार ग्यारह में नौ में हुए थे वह थी बारहवीं, और दो हज़ार पाँच में हुई थी वह ग्यारहवीं। तो आपको याद रखना है। और अब की बार विधानसभा के अध्यक्ष कौन है? तो ज्ञानचंद गुप्ता हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस पर। हरियाणा की मुख्य खरीफ फसल कौन सी इनमें से? तो हरियाणा की मुख्य खरीफ फसल कौन सी है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो चावल हरियाणा की मुख्य खरीफ फसल है। दोस्तों आप ऐसे ही पहचान कर सकते हैं, जैसे खरीफ और रबी फसल क्या होती है, जैसे खरीफ में तीन अक्षर आते हैं तो कपास में तीन अक्षर आते हैं, चावल में तीन अक्षर आते हैं, ये खरीफ फसल होगी मुख्यतः। और जैसे रबी फसल है, रबी में दो अक्षर आते हैं, रबी, तो रबी में गेहूं, इनके आपको इसे इसके हिसाब से पता चल जाएगा कौन सी सीजन में कौन सी बोई जाती है, आप फिर आसानी से बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर चलते हैं। हरियाणा में ड्रिप सिंचाई पद्धति किस मुख्यमंत्री के प्रयासों से शुरू हुई थी? तो हरियाणा में ड्रिप सिंचाई पद्धति किस मुख्यमंत्री के प्रयासों से शुरू हुई थी? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी कि बंसीलाल के प्रयासों से ड्रिप सिंचाई पद्धति शुरू हुई थी, आपको याद रखना है। और बता देता हूँ, बंसीलाल सबसे पहले उन्नीस सौ अड़सठ में मुख्यमंत्री बने थे, सबसे पहले। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बारह है, 2011 की जनगणना के अनुसार किस शहर में महिलाओं की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तो फरीदाबाद की, क्योंकि फरीदाबाद में महिलाओं या पुरुषों की दोनों की सबसे ज़्यादा जनसंख्या है, तो और फरीदाबाद की जनसंख्या वैसे भी हरियाणा में सबसे ज़्यादा है, तो इसलिए वहाँ पर महिलाओं की भी और पुरुषों की भी सबसे ज़्यादा जनसंख्या पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, हरियाणा में प्रथम पोस्ट ऑफिस पोर्टल सेवा केंद्र कहाँ पर खोला गया था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, करनाल जिले में हरियाणा का प्रथम पोस्ट ऑफिस पासपोर्ट सेवा केंद्र खोला गया था। क्वेश्चन नंबर चौदह है, डोसी तीर्थ स्थान किस संबंधित है, किससे संबंधित है? तो डोसी तीर्थ स्थान का संबंध किस ऋषि से है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, तो चम्मन ऋषि से संबंध है डोसी तीर्थ स्थान का, स्थान का। चलते हैं नेक्स्ट, और ये कहाँ पर पड़ता है डोसी?
तो ये कहाँ पर पड़ता है? तो ये पड़ता है महेंद्रगढ़ में, आपको भी याद रखना है डोसी तीर्थ। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, अशोककालीन टोपरा अभिलेख को किसने दिल्ली के फिरोज शाह कोटला में स्थापित किया था? तो किसने स्थापित किया था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए फिरोज शाह तुगलक ने। सूरजकुंड क्राफ्ट मेले का प्रथम बार किस वर्ष में आरंभ हुआ था? तो सबसे पहले सूरजकुंड क्राफ्ट मेला किस वर्ष में प्रारंभ किया गया था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन उन्नीस सौ सतासी में इसे प्रारंभ किया गया था। और दोस्तों जो 2021 में होने वाला था सूरजकुंड क्राफ्ट मेला, इसे स्थगित कर दिया है। इनके ये पैंतीसवां सूरजकुंड मेला था और ये अब नहीं आगे होगा होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट चलते हैं सत्रह पर। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? इनमें से एक सुमेलित नहीं है, बाकी सभी सुमेलित है। आपको चयन करना कौन सा सुमेलित नहीं है। यशपाल शर्मा हिसार से बिलोंग करते हैं, इसे हरियाणा गौरव सम्मान भी मिल चुका हाल ही में। रणदीप सिंह हुड्डा ये रोहतक से बिलोंग करते हैं। प्रणीति चोपड़ा ये भी अंबाला से बिलोंग करती है। और जो जूही चावला है ये सिरसा से नहीं, ये भी अंबाला से ही बिलोंग करती है। तो right answer option D. Question number अठारह है, हरियाणा के किस मुख्यमंत्री ने जुलाई उन्नीस सौ छियानवे में प्रभावी रूप से मद्य निषेध यानी कि शराब को बंद कर दिया था? तो किस मुख्यमंत्री ने किया था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए बंसीलाल ने। और उन्नीस सौ अठानवे में ये शराबबंदी टूट गई थी और फिर से शराब बिकनी शुरू हो गई थी। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, हरियाणा का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है? तो इनमें से हरियाणा का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए भीम पुरस्कार, उसके तहत पाँच लाख रुपए दिए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस है, haryana police रेंज में कौन से जिले आते हैं? सॉरी, रोहतक पुलिस रेंज में कौन से जिले आते हैं? तो इनमें से कौन से जिले आते हैं रोहतक पुलिस रेंज में? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तो सभी जिले आते हैं, झज्जर, चरखी दादरी और भिवानी ये रोहतक पुलिस रेंज में आते हैं। तो हरियाणा में कितनी पुलिस रेंज है? तो हरियाणा में पांच पुलिस रेंज है। कौन कौन सी है? अंबाला है, करनाल, रोहतक, हिसार और रेवाड़ी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, हरियाणा सरकार ने धान की जगह किस फसल को बढ़ावा देने के लिए 25 करोड़ रुपए की नई परियोजना तैयार की थी? तो यह तैयार की थी मक्के को बढ़ावा दिया था। जब भी हरियाणा सरकार ने सबसे पहले धान की जगह मक्के को बोने के लिए परियोजना शुरू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाईसवां, हरियाणा के कितने जिलों में जल ही जीवन योजना लागू की गई थी? तो हरियाणा में शुरुआत में कितने जिलों में जल ही जीवन योजना को लागू किया गया था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। शुरुआत में की बात है, ये हाल ही की बात नहीं है, जब भी शुरुआत में की गई थी, जब धान की जगह मक्का बोने की बात की गई थी तभी योजना लागू की गई थी, आज से एक साल पहले। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेईस है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित है? आपको एक सुमेलित है उसका चयन करना है, इनमें से सुमेलित कौन सा है, इनके आपको यहाँ से टिक करना है, इनमें सुमेलित कितने हैं।
तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, इनकी सी सुमेलित है। एक का मदनलाल ढींगरा, यह भी राइट है। और तीसरा है रास बिहारी बोस और रैंड चापर बंधु, इससे कुछ संबंधित घटनाओं से अध्यक्ष थे, ये ऐसे याद रख लेना। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, काकोरी डकैती घटना के नायक कौन थे? तो उसके प्रमुख डकैतकार कौन थे जिसकी सहायता से ये घटना को अंजाम दिया गया, प्रमुख हेड कौन था इसका? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए रामप्रसाद बिस्मिल। और 1925 में घटना घटी थी काकोरी कांड की। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, उन्नीस सौ तिरतालीस में सिंगापुर के स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार की घोषणा किसने की थी? तो उन्नीस सौ तिरतालीस में सिंगापुर में स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार की घोषणा किसने की थी? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी सुभाष चंद्र बोस ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर छब्बीस पर। जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेवार जनरल डायर को निम्न में से किसने मार डाला था? तो किसने मारा था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी उधम सिंह ने। क्वेश्चन नंबर सताईस है, बक्सर का युद्ध कब हुआ था? तो बक्सर का युद्ध कब हुआ था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए बाईस अक्टूबर उन्नीस सत्रह सौ चौसठ को। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, मुगल शासकों में सर्वाधिक विद्वान शासक कौन था? तो मुगल शासकों में सर्वाधिक विद्वान या पढ़ा लिखा शासक कौन था? दोस्तों इसका कमेंट आपको करना है, इसका क्या होगा, देखते हैं आपकी तैयारी किस लेवल पर पहुंच गई है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, हमारे सौरमंडल में सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? तो हमारे सौरमंडल में सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन है शुक्र ग्रह। क्वेश्चन नंबर तीस है, पृथ्वी का औसतन घनत्व कितना है? तो पृथ्वी का औसतन घनत्व ऑप्शन बी पाँच पॉइंट पाँच। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, पृथ्वी के आरंभिक वातावरण में नहीं था, तो इनमें से कौन सी गैस नहीं थी जब पृथ्वी के वातावरण शुरुआत में पृथ्वी वातावरण का निर्माण हुआ? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तब ऑक्सीजन गैस नहीं थी। शायद आपको ये क्वेश्चन और तरीके का लगे, लेकिन तब ऑक्सीजन गैस गैस नहीं थी। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, विश्व का सर्वाधिक स्वर्ण उत्पादक देश निम्न में से कौन सा है? किसमें सबसे ज़्यादा सोने का उत्पादन किया जाता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो दक्षिण अफ्रीका में। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है दोस्तों, अगर कुछ क्वेश्चन मुझसे मिस्टेक हो जाए, क्योंकि मैं जो भी क्वेश्चन का ऑप्शन करवा रहा हूँ, मैं आपको जो भी मॉक टेस्ट के पीछे दिए हुए उनके हिसाब से करवा रहा हूँ, और जो मुझे पूरी जांच पड़ताल करके पता चले है, क्या पता एक आधा गलत हो जाए, लेकिन जो लगभग मैं दोबारा सर्च करके आपके लिए टिक करता हूँ, लेकिन फिर भी गलत हो जाए तो प्लीज़ आप कमेंट जरूर कर देना। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, निम्नलिखित को सुमेलित करें तथा नीचे दिए कूट के सही उत्तर का चयन करें। तो आपको सही उत्तर का चयन करना है, तो क्या होगा इसका क्वेश्चन नंबर तैंतीस का? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए आएगा इसका, इनकी ऑप्शन ए आएगा। ए का आएगा दो, इनकी बाम्बर अत्यधिक प्रवेश्य मिट्टी होती है। बी का आएगा तीन, गहन वन व जीव जंतु पाए जाने वाली। सी बांगर, सी का चौथा इनकी प्रौढ़ जल होती है, खादर होती है, नवीन जलोढ़। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, चिल्का झील प्रदेश निम्नलिखित नदियों के मुहाने पर के बीच में स्थित है। तो चिल्का झील निम्नलिखित नदियों के मुहाने के बीच स्थित है। तो किन नदियों के बीच में स्थित है चिल्का झील? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, महानदी और गोदावरी नदी के बीच में स्थित है चिल्का झील। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, मिट्टी की उत्पादकता व उर्वरता किस पर निर्भर करती है? तो मिट्टी की उत्पादकता व उर्वरता किस पर निर्भर करती है? तो ऑप्शन होगा ए, मिट्टी के गठन पर। यानी कि जब भी नई मिट्टी का गठन होता है तो उसकी उत्पादकता और उर्वरता उस पर निर्भर करती है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, संविधान सभा की अंतिम बैठक कब संपन्न हुई थी? तो संविधान सभा की अंतिम बैठक कब संपन्न हुई थी? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, 24 जनवरी 1950 को, क्योंकि 26 जनवरी 1950 को हरियाणा में संविधान को पूरी तरह से लागू कर दिया गया था। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, हमारे वर्तमान संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव किसका पड़ा था इनमें से? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, 1935 के अधिनियम का सबसे सर्वाधिक प्रभाव पड़ा था, यानी कि सबसे ज़्यादा कानूनों को इस अधिनियम से लिए गए थे भारत के संविधान में। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार भारतीय संविधान के नागरिकों को नहीं दिया गया है? तो उनमें से कौन सा अधिकार नहीं दिया है? किसी भी देश के भाग में बसने का अधिकार ये तो है, लैंगिक समानता का अधिकार भी है, शोषण के विरुद्ध अधिकार भी है, लेकिन सूचना का अधिकार ये मूल अधिकार में नहीं आता, इसे हटा दिया गया था। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, अनुच्छेद 24 के अनुसार कितने वर्ष से कम आयु बालकों को कारखाने अन्य जोखिम भरे कार्यों पर नियुक्ति नहीं दी जा सकती या कार्य नहीं करवाया जा सकता? तो 14 वर्ष से कम बच्चों पर। क्वेश्चन नंबर चालीस है, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो राइट आंसर होगा option D, J V Malkar. Question number इकतालीस है, स्त्रियों और बच्चों की आवाज़ तीखी होती है, इसका कारण क्या है? इनकी स्त्रियों व बच्चों की आवाज़ पैनी होती है, जिसे हम देसी भाषा में पैनी कहते हैं, उसकी आवाज़ का पैना तीखी होने का क्या कारण होता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, उसकी उच्च आवृत्ति के कारण उनकी आवाज़ तीखी होती है। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, नीला थोथा क्या होता है? तो नीला थोथा किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, कॉपर सल्फेट को नीला थोथा कहा जाता है। चलते क्वेश्चन नंबर तिरतालीस पर। दोस्तों आप कमेंट जरूर करना आपके कितने क्वेश्चन ठीक थे, ताकि मुझे भी पता चल सके कि आपकी तैयारी कैसी है। क्वेश्चन नंबर तिरतालीस है, पैराफिन किसका उत्पाद है, इनकी किसका उत्पाद आप कैसे कैसे कह सकते हैं, इनकी पैराफिन किससे प्राप्त होती है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, पेट्रोलियम परिशोधन की जब भी पेट्रोलियम को जो भी नीचे धरती से निकाला जाता है पेट्रोलियम और उसको शुद्ध किया जाता है, तो शुद्ध करने के बाद जो भी अपशिष्ट पदार्थ बच जाते हैं उनमें से पैराफिन एक अलग पदार्थ होता है। तो यह पेट्रोलियम के परिशोधन का शोधन के द्वारा प्राप्त होता है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, अल्जाइमर रोग मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित करता है? तो अल्जाइमर रोग मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, तो यह मस्तिष्क को प्रभावित करता है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, निद्रा रोग नामक बीमारी होती है तो किसके कारण होती है बीमारी? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी कि ट्रिपोनोसोपा नामक एक कोशिकीय जीव होता है जो है बीमारी को फैलाता है। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, पोलियो का विषाणु शरीर में प्रवेश करता है, तो कैसे प्रवेश करता है पोलियो का विषाणु शरीर में? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, दूषित भोजन व जल के द्वारा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, बीसीजी का अर्थ क्या होता है? जो भी बीसीजी का टीका लगाया जाता है इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, बैसिलस कैलिमिटी गोरियन होती है इसकी फुल फॉर्म। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, मानव शरीर में विटामिन ए संचित होता है, तो मानव शरीर में विटामिन ए कहाँ पर स्टोर होता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि यकृत या लीवर में। चलते हैं यार नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उनचास पर, सुमेलित कीजिए। सुमेलित करना आपको क्या आंसर होगा इसका? उनचास का सुमेलित करना है तो इसका राइट आंसर होगा भारतीय पेट्रोलियम, तो यह देहरादून में, भारतीय सिक्योरिटी प्रेस ये नासिक में है, केंद्रीय कांच और मृत्तिका संस्थान कहाँ पर है? कोलकाता में, और ये जो भी केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान है तो ये चेन्नई में है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन है, इनकी ए का ए, बी का बी, सी का सी, डी का फोर। क्वेश्चन नंबर पचास है, भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार स्थित है, तो भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार स्थित तो कहाँ पर स्थित है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो ये दिल्ली में स्थापित है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, मोहिनीअट्टम नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो इस नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो ये केरल से संबंधित है मोहिनीअट्टम नृत्य। क्वेश्चन नंबर बावन है, पहले से ऑन कंप्यूटर को रीस्टार्ट करने को क्या कहते हैं? तो इसे क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन डी, यानी कि वार्म बूटिंग। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, निम्न में से कौन सा सिस्टम यूनिट का भाग है? तो इनमें से यूनिट का भाग होता है सीपीयू, और सीपीयू को कंप्यूटर का मस्तिष्क भी कहा जाता है। निम्न में से कौन सा ईमेल से संबंधित शब्द नहीं है? दोस्तों इनबॉक्स भी ईमेल से संबंधित होता है, क्योंकि इनबॉक्स में ही मैसेज देखते हैं हम, सेंडर जो भेजता है, रिसीवर जो रिसीव करता है, लेकिन जो पावर पॉइंट होता है ये ईमेल से संबंधित नहीं होता है, तो कोई भी स्लाइड या कोई भी प्रेजेंटेशन बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है पावर पॉइंट। क्वेश्चन नंबर पचपन है, एक हज़ार चौबीस बाइट बराबर होती है, तो किसके बराबर एक बार एक हज़ार चौबीस बाइट बराबर होती है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तो एक के वी के। क्वेश्चन नंबर छप्पन है दोस्तों, एक क्वेश्चन पहले के है, पहले की करंट अफेयर के आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, जो आपकी है मैं आपको करवा देता हूँ मैं। ये पढ़ लेते हैं, उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति के आदेश पर किस विषय को पढ़ाने पर लगा बैन हटा लिया गया? तो पहले किस विषय पर बैन लगाया गया था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, राजनीति शास्त्र पर, जिसे हटा दिया गया है। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, सबका साथ सबका विकास नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? तो ये किसने लिखी थी? तो सी, नरेंद्र मोदी ने। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय पुरातत्व संस्थान का उद्घाटन 9 मार्च 2019 को कहाँ किया गया था? तो कहाँ पर किया गया था ये? तो राइट आंसर होगा उनसठ का ए बी, ग्रेटर नोएडा में। क्वेश्चन नंबर साठ है, कृषि कुंभ मेला कहाँ पर आयोजित किया गया था? ये भी पहले का, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, और ये लखनऊ में किया गया था वैसे पहले का। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, किस अनुसूची के आधार पर ग्राम पंचायतों पर कानून बनाने का अधिकार राज्य को हो? तो किस अनुसूची के तहत है राज्य को ग्राम पंचायतों पर कानून बनाने का अधिकार? तो इनमें से क्या होगा? तो इनमें से तो ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं है। और बाकी किस अनुसूची के तहत आता है? तो अनुसूची होती है ग्यारह, ग्यारह अनुसूची के तहत राज्य पंचायत कानून बना सकता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बासठ पर, किस देश के लोग संविधान संशोधन में स्वयं भाग लेते हैं? तो किस देश के लोग हैं? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, यूनाइटेड किंगडम के लोग संविधान संशोधन में स्वयं भाग लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, पहली बार भारतीय संविधान में संशोधन कब हुआ था? तो कब किया गया था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, उन्नीस सौ इक्यावन में पहली बार भारतीय संविधान में संशोधन किया गया था और इसके तहत कुछ संपत्ति से जुड़ी बातों को भी जोड़ा गया था। क्वेश्चन नंबर चौसठ है, अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में पंचायती राज भारत में सर्वप्रथम आरंभ किया गया था, तो किस राज्य में शुरू किया गया था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, राजस्थान में शुरू किया गया था। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, नीचे दिए गए शब्द का पर्यायवाची शब्द बताइए। इनकी गर्मी का पर्यायवाची क्या होगा? गर्मी का होता है ग्रीष्म। क्वेश्चन नंबर छियासठ है, विपरीत यानी कि अनुलोम बता, अग्रज बड़ा होता है तो अनुज छोटा। क्वेश्चन नंबर इसका करना है, पाँव पर खुद कुल्हाड़ी मारना, तो क्या होगा इसका राइट आंसर? तो सड़सठ का होगा ऑप्शन बी, अपना नुकसान खुद करना। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, नीचे लिखे शब्द का एक वचन बनाइए। तो डालिया का क्या होगा? तो ऑप्शन ए डाली। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, नीचे शब्द का बहुवचन बनाइए। पंक्ति का, पंक्ति का क्या होगा? तो ऑप्शन होगा बी पंक्तियाँ। आप नोट कर ला, अंकी बिंदी आएगी ऊपर के। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्तर पर, सामान्य वर्तकाल का उदाहरण क्या है? तो सामान्य वर्तमान काल का उदाहरण क्या है? सीता बाजार जाती होगी, ये तो वर्तमान में नहीं आता। रमेश ने समाचार पत्र पढ़ा हो, पढ़ा ये पहले पास्ट में आ चुका। वर्षा हो रही है, ये कंटिन्यू में आ गया। वह कलकत्ता जाता है, तो ये है सामान्य वर्तमान काल का उदाहरण। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, कौन सा शब्द देशज नहीं है? तो इनमें से कौन सा शब्द देशज नहीं है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, पुष्कर शब्द देशज नहीं है बल्कि विदेशी शब्द है। इंग्लिश के क्वेश्चन कुछ कर लेते हैं, शायद क्या पता ये क्वेश्चन आ जाए या पर तुक्का लग जाए, कोई एक, एक क्वेश्चन से ठीक होने से भी सिलेक्शन हो सकता है। तो आप किसी भी विषय को कमज़ोर मत समझना, आप तैयारी करके जाना। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, choose the word that is most opposite in the meaning of the word show. यानी कि आपको इसका एंटोनिम बताना है। तो शो माने होता है दिखावा, हाइड होता है इसका विपरीत यानी कि छुपाना। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, इसका आपको सिनोनिम बताना है। रिस्पेक्ट क्या होती है? इज्जत या सम्मान, और रेपुटेशन इसका राइट आंसर होगा यानी कि इज्जत या सम्मान। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, Select the correct option for the underline word in the following sentence. None of these friend have came forward to the help him. तो इसमें आपको ये जो भी है ये अंडरलाइन को बताना है, ये इनफाइनाइट प्रोनाउन है या इंटेरोगेटिव है या डिस डिस्परेटिव है या डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन है, तो आपको बताना कौन सा है। तो चौहत्तर का होगा ऑप्शन ए, तो ये इनफाइनाइट प्रोनाउन में आता है नन। नेक्स्ट है they meet regularly at each other house, तो इनमें से बताना ईच ओदर ये क्या है, तो क्या होगा ऑप्शन डी होता है रेसिप्रोकल प्रोनाउन, इनकी ईच ओदर एक दूसरे के विपरीत, तो इनके रेसिप्रोकल। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है I was shocked Khalistan what I saw, I have I had never seen anything like it before. यानी कि मैं शौक रह गया जब उसने क्या देखा, इससे पहले उसने ऐसा नहीं देखा इसलिए वो शौक रह गया। तो छिहत्तर क्या होगा option D I was shocked at what I saw, यानी कि एट आएगा इसमें छिहत्तर का। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है can I can not understand people who are cruel Khalistan animals, तो इसके साथ क्या आएगा, तो इसका आंसर आएगा बी क्रूएल टू एनिमल्स। इसके आपको एरर की सेलेक्ट करना है, एरर किसमें होगा, अठहत्तर का ऑप्शन होगा डी, आप वैसे ही कर लेना, इसका शायद मैं अच्छी तरह से एक्सप्लेनेशन नहीं कर पाऊंगा, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी कि वर ड्राउंड नहीं आएगा इसमें। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनासी, यानी कि आगे रीजनिंग के क्वेश्चन कर लेते हैं एक दो। देखो यहाँ पर ये निशान बदला, शायद ये तो आप कर ही दोगे, फिर भी आपको बता देता हूँ। आप सबसे पहले यहाँ पर जाएं, जो ये रकम लिखी आप ऐसे ही क्वेश्चन पेपर में लिख सकते हैं, आपको अलग लिखने की जरूरत नहीं है। आपको सो सीधे ट्रिक बता देता हूँ। देखो सबसे आपको प्लस का प्लस का भाग है, आपको ऐसे नीचे निशान लगा लेना है, माइनस का है तो माइनस को किसी में बदला है तो माइनस को बदला है गुणा में, तो आपको गुणा लगा लेना, भाग को बदला है प्लस में तो आपको प्लस लिखा लेना। ऐसे सोल्व करना कि आप दोबारा रकम लिखने लग जाओ, इससे आपका टाइम खराब होगा। तो ऐसे होगा, इसका राइट आंसर होगा एक, एक सौ चौबीस, आप आपका निकाल के देख लेना। और इसका अस्सी का क्या होगा, तो अस्सी का होगा एक, इसका एक होगा, ठीक। आप कर लेना, आपके लिए क्वेश्चन है ये लास्ट वाले रीजनिंग के भी कर लेना। और बयासी इसका आंसर बता देता हूँ मैं आपको। इक्यासी का क्या होगा, इक्यासी का बी होगा, आप निकाल के देख लेना आपका राइट आएगा या नहीं आएगा। और ये जो बयासी है, इक्यासी का, ये बयासी का क्या होगा, बयासी का आएगा ए एक सौ सड़सठ, ठीक। तिरासी का क्या होगा, तिरासी का आएगा सी, यानी कि दो सौ नवासी। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट जरूर करना और बताना कैसी वीडियो लगी, आगे आपके लिए भी ऐसे लाए या ना लाए, प्लीज़ कमेंट जरूर करना आपके कितने क्वेश्चन ठीक पाए, मुझे भी पता चल सके आपकी तैयारी कैसी है। थैंक यू सो मच आपका वीडियो देखने के लिए।